नमस्कार, कथा कहानी काव्य में आपका स्वागत है। आइए हमारे साथ इस साहित्यिक सफर पर। मेरा नाम है मनीषा और हमारी आज की कहानी है jhansi ki rani Lakshmibai, भाग सत्रह। अभी तक आपने सुना अंग्रेज अफसरों को इकतीस मई के बारे में पता चला, पर बाकी छावनियों में होने वाले विद्रोह के कारण इकतीस मई की बात पर ध्यान नहीं दिया। चार जून को गार्डन ने बड़ी विपद आने पर रानी को उनका साथ देने को कहा, तो स्थिति को भांपकर रानी ने गार्डन से अपनी सेना की भर्ती की मंजूरी ले निज की सेना तैयार करनी शुरू की। डनलप विद्रोही सिपाहियों द्वारा मार दिया गया। गार्डन के अनुरोध पर रानी ने अंग्रेज स्त्रियों और बच्चों को किले में रखा और उनके भोजन का भी पूरा इंतजाम गुप्त मार्ग से करवाया। अंग्रेजी दस्ते में एक व्यक्ति मार्टिन ने गुप्त मार्ग देखा और वहां से आगरा भाग गया। इसी युद्ध के दौरान गार्डन की भी मृत्यु हो गई। इसके बाद रिसालदार काले खां ने स्कीन को अंग्रेजों की रक्षा का वचन दे दिया, लेकिन जेल दरोगा बख्शीश अली ने स्कीन से अपने अपमान का बदला लेने के लिए उसे पीटा। इसके बाद काले खां का नाम का झूठा फरमान सुनाकर सब अंग्रेजों को काट दिया गया। काले खां को यह ठीक नहीं लगा। वहां से वे सब रानी के महल रुपए लेने के लिए गए। सिपाहियों के यह कहने पर कि रुपए ना मिलने पर वे झांसी को लूटेंगे, रानी ने अपना हीरो का कंठा उतार कर दे दिया और सब वहां से दिल्ली के लिए कूच कर गए। दूसरे दिन रानी ने सेना और शासन से संबंध रखने वाले अपने लोगों को बुलाया और स्थिति से अवगत कराया। नाना भोपटकर की सलाह पर राज्य का सर्वांगीण शासन रानी के हाथ में दे कूटनीति से काम लिया गया और जबलपुर चिट्ठी भेजी कि रानी अंग्रेजों की ओर से शासन कर रही हैं। झांसी में पदाधिकारी नियुक्त किए गए। अब आगे सब कर्मचारियों को अपने अपने विभागों को दृढ़ता और सावधानी के साथ संभालने और चलाने का आदेश रानी ने कर दिया। सवेरे से ही रिसालें और पैदल पलटनों की कवायद और निशानेबाजी शुरू हो गई। समय पर बिगुल बजा और ठीक समय पर सब काम हुआ और होता रहा। सेना में लगभग सब पुराने सिपाही आ गए। नई भर्ती भी बहुत हुई। सब जातियों और वर्गों के आदमी लिए गए। रानी की हिदायत थी कि सेना को सारे राज्य की जनता अपना समझे और यह तभी हो सकता था जब सेना में सब जातियों के लोग रखे जाते।
झांसी का राज्य लेने पर अंग्रेजों ने लगभग सब पुरानी तोपों को कीलें ठोक कर बेकार कर दिया था। तोपों के ढालने के कारखानों को चालू करने का कार्य तुरंत शुरू कर दिया गया। गोले गोलियां बनाने का, तलवारें, बंदूकें, पिस्तौलें इत्यादि तैयार करने का भी काम जारी हो गया। परंतु नए हथियारों का कारखानों से बनकर निकलना शीघ्र संपादित नहीं हो सकता था। इसलिए रानी ने जहां मिले पुराने हथियार इकट्ठे किए। जनता ने जी खोल कर रुपया दिया। गुलाम गौस खां ने दो दिन में तोपों को ठीक कर लिया। कुछ तोपें गड़ी हुई पड़ी थी, उनको भी संभाल लिया। यह अच्छा हुआ क्योंकि राज्य को हाथ में लेने के ठीक पांच दिन बाद तेरह जून की रात को रानी को मोतीबाई ने खबर दी कि करेरा के किले पर सदाशिव राव निवालकर ने हमला किया है और काफी सेना इकट्ठी कर ली है। सदाशिव राव झांसी की गद्दी का दावेदार था, झांसी में ही रहता था। इकतीस मई की हलचल की उसको खबर थी। वह अपनी लुड़िया मारने के लिए झांसी से निकल गया। गांव में लोग क्रांति के लिए तैयार थे ही। बहुत से मनचले नौजवान हथियार बांधकर सदाशिव के साथ हो गए। करेरा में थानेदार और तहसीलदार अंग्रेजों की ओर से नियुक्त थे। उनको सदाशिव ने मार भगाया। तुरंत अड़ोस पड़ोस के जागीरदारों से रुपया वसूल किया और दो एक दिन के भीतर ही अभिषेक करवा लिया। पदवी धारण की, महाराज श्री सदाशिव नारायण, और प्रसिद्ध किया कि मैं ही झांसी राज्य का सच्चा और सही अधिकारी हूँ। गांव-गांव में अपने महाराज होने के घोषणा पत्र भिजवाए। जिसने उसको झांसी का राजा न माना उसकी तुरंत जायदाद जब्त कर ली। ऐसे सपाटे के साथ कदम बढ़ाया मानो दो चार हफ्ते में ही सारे हिंदुस्तान का चक्रवर्ती हो जाएगा। उसने समझा झांसी अनाथ है, एक महज अल्पवयस्क स्त्री के हाथ में है। खबर पाते ही रानी ने तैयारी कर दी। नगर का प्रबंध मजबूत था ही। उत्तर, पूर्व और दक्षिण के भागों का शीघ्र संतोषजनक प्रबंध कर लिया। करेरा पश्चिम में था। गड़बड़ केवल इसी दिशा में महाराजा सदाशिव के कारण थी। jhansi ki rani अधकचरी थी, परंतु सेनापति चतुर और उत्साही थे। करेरा कूच करने के पहले तीनों सहेलियों से मुस्कुराकर रानी ने कहा, कर्नलों की परीक्षा महाराजा सदाशिव नारायण के सामने होगी। मुंदर ने कहा, यदि महाराज साहब हमारे जनरल का नाम सुनते ही भाग गए तो? रानी हंसी, जैसे मोतियों ने आभा बरसाई हो। काशी शांत प्रकृति की होते हुए भी बहुत हंसी। रानी ने कहा, काशी, मैं बिल्कुल पीछे रहूंगी, तुमको आगे जाकर लोहा लेना पड़ेगा। काशी बोली, भाई साहब, उस समय या तो आपका घोड़ा न मानेगा या आप न मानेंगी। रानी ने काशी के कंधे की चुटकी भरी और कहा, तेरी एक बात तो सच्ची हो गई। उस दिन तूने कहा था जवाहर सिंह सेनापति होगा, सो हो गया। अब देखूं करेरा के संबंध में मुंदर की बात ठीक निकलती है या नहीं। युद्ध होगा। सरकार, मुंदर उत्साह के साथ बोली, अब की बार मेरी वाणी सच्ची होगी तो अपने हाथ से लड्डू बनाकर खिलाऊंगी। रानी ने कहा। मुंदर को उन थाल भर लड्डुओं की याद आ गई जो रानी ने अपने हाथ से उस दिन बनाए थे और रघुनाथ सिंह इत्यादि को खिला दिए थे। रानी ने कूच कर दिया। वे इतने वेग के साथ अपने घुड़सवारों को लेकर करेरा पहुंची कि महाराज सदाशिव राव को लड़ने तक का मौका नहीं दिया। रानी ने पहुंचते ही करेरा के किले को ऐसा घेरा कि सदाशिव ने मुश्किल से भागकर अपनी जान बचा पाई। सिंधिया के राज्य में नरवर में जाकर दम ली। वहां से सदाशिव ने सिंधिया से सहायता की याचना की। ग्वालियर से थोड़ी सी सहायता आई थी, परंतु रानी ने सदाशिव को नरवर में घेर लिया और पकड़कर झांसी ले आई। झांसी के किले में कैद कर दिया। मुंदर ने कहा, भाई साहब, मेरी भविष्यवाणी कैसी अक्षर अक्षर सत्य निकली। काशी बोली, और मेरी भी। मैंने कहा था ना कि बाई साहब सबसे आगे होंगी। मेरे दोनों कर्नल सच्चे। सुंदर ने अपनी सुंदर आंखों से जरा तृष्णा प्रकट की। रानी फिर बोली, तू भी नाम करेगी सुंदर, अब की तेरी बारी है। कानपुर की सेना के जनरल व्हीलर ने किलेबंदी की और उसके अंदर अंग्रेजों को बाल बच्चों सहित ले गया। नाना ने व्हीलर को चेतावनी दी कि शाम तक आत्मसमर्पण कर दो, वरना किले पर हमला किया जाएगा। व्हीलर ने नहीं माना। किलेबंदी का मुहासिरा कर दिया गया और गोले बरसाए जाने लगे। व्हीलर भी खूब लड़ा। इक्कीस दिन युद्ध हुआ। इलाहाबाद में भी विप्लव हो गया था। बंगाल की ओर से जनरल नील फौज लेकर आया। उसने अत्यंत निर्दयता के साथ मार्ग में पड़ते हुए ग्रामों को जलाया, अपराधी और निरपराधी ग्रामीणों की हत्याएं की। जब इलाहाबाद के विजन से घबराकर हिंदुस्तानी पुरुष, स्त्री और बालक नावों में बैठकर भागे, उसके सैनिकों ने गोलाबारी की और उनमें से अधिकांश को मार दिया। इतना अन्याय और ऐसा नरसंहार किया कि सर्वत्र सनसनी, भय और क्रोध फैल गया।
कानपुर में भी नील और उसके सहयोगियों के नृशंस कृत्यों के समाचार पहुंचे। आग सी लग गई। हिंदू मुसलमान स्त्रियों के भी कलेजे दहके। अजीजन नाम की एक वैश्या घोड़े पर सवार, तलवार बाघे शहर की गलियों और छावनी में उत्तेजना और प्रोत्साहन देने के लिए दौड़ धूप करने लगी। व्हीलर ने लखनऊ से सहायता मांगी। लखनऊ खुद घिरी हुई थी, सहायता न आई। व्हीलर ने अपने किलेबंदी पर सुलह का सफेद झंडा गाड़ दिया। इसी समय इलाहाबाद के आसपास से नील की पलटन के विभत्स अत्याचारों के समाचार आए। हिंदुस्तानी सेना क्रोध में और भी पागल हो गई। कानपुर की घिरी हुई अंग्रेज सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया। उनको इलाहाबाद भेज देने के लिए चालीस नावें तैयार करा दी गई। नाना अपने बिठूर वाले महल में था। सिपाहियों ने गुस्से में आकर अंग्रेज पुरुषों को मार डाला। इस क्रूर दुष्कृत्य के उपरांत उन लोगों ने स्त्रियों और बच्चों का वध करना चाहा, परंतु नाना को खबर लग गई और उसने तुरंत प्रयत्न करके इनको बचा लिया। फिर कुछ समय उपरांत जब इनको नावों में बिठलाकर इलाहाबाद की ओर भेजा जा रहा था, सिपाहियों ने नाना की आज्ञा बिना बल्कि उसकी आज्ञा के प्रतिकूल कत्ल करके अपने को कलंकित किया। कानपुर के कुल अंग्रेजों में से एक स्त्री और चार पुरुष बचकर निकल पाए थे। इन घटनाओं ने अंग्रेज और हिंदुस्तानियों की परस्पर हिंसा को बेहद बढ़ा दिया। लखनऊ में विप्लव तीस मई को आरंभ हुआ था। अवध भर में विप्लव की आग फैल गई, तो भी कई स्थानों पर विप्लवकारियों ने अंग्रेज स्त्री बच्चों की प्राणपण से रक्षा की। इलाहाबाद को कब्जे में करके नील लखनऊ की ओर बढ़ा और जनरल हेवलॉक कानपुर की ओर। अवध अदम्य जान पड़ता था। पंजाब की छावनियों में भी गड़बड़ हुई, लेकिन उसको दबाने में अंग्रेजों को ज्यादा मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। झांसी के विप्लव का समाचार सागर और बुंदेलखंड के अन्य जिलों में पहुंचा। गार्डन के सरिश्तेदार ने सागर चिट्ठी भेजी, जिसमें अंग्रेजों की ओर से रानी द्वारा झांसी का प्रबंध किए जाने की और संकेत था। सागर ने अंग्रेजों को यह भी विदित कर दिया था कि झांसी के अंग्रेज स्त्री पुरुषों और बालकों की हत्या में रानी का बिल्कुल भी हाथ नहीं था। इस चिट्ठी के पहुंचने पर सागर के अंग्रेज सावधान हुए, परंतु वे विप्लव को थोड़े समय तक ही रोकने में सफल हो पाए। सागर की एक हिंदुस्तानी पलटन विप्लव में शामिल हो गई, दूसरी पलटन सरकार भक्त बनी रही। विंध्यखंड की समग्र जनता में सनसनी फैली हुई थी। यहाँ की जनता ने कभी किसी अत्याचारी का शासन आसानी से नहीं माना था। स्वाभिमान को आघात पहुंचा कि व्यक्ति ने सिर उठाया और हथियार हाथ में लिया। शायद भारत का यही खंड एक ऐसा है जहां डाकू को बागी कहते हैं।
विंध्यखंड छोटी बड़ी रियासतों में बिखरा हुआ था। सब बड़ी बड़ी रियासतें कंपनी सरकार का साथ दिए थी। बानपुर और शाहगढ़ साधारण राज्य थे। ये राज्य विप्लव में शामिल हुए। रानी को इन दोनों राजाओं के स्वाधीनता प्रिय विचारों का पता था। इन दोनों को उन्होंने स्वराज्य स्थापना के संग्राम में भाग लेने के लिए पत्र भेजे। वे दोनों लड़ने के लिए उद्यत हो गए। बानपुर राज्य के राजा मर्दन सिंह ने अपनी सेना को लेकर सागर जिले में प्रवेश किया और खुरई तहसील तथा नरियावाली के परगने पर अधिकार कर लिया। इसके उपरांत वह झांसी जिले के दक्षिण में ललितपुर आया और चंदेरी की ओर बढ़ा। चंदेरी अंग्रेजों के अधिकार में थी, वहां विप्लव नहीं हुआ था। वहां के हाकिम परगना को राजा मर्दन सिंह के आने की खबर एक चंदेरी निवासी ने दी। वह कचहरी में था। रेड टेपिज्म लाल फीता जाब्ता का पुजारी था। खबर देने वाले ने कहा, साहब बलवा हो गया है, फौज चढ़ी चली आ रही है। साहब उपेक्षा के साथ बोला, अर्जी लिखवा कर लाओ, जबानी नहीं सुना जाएगा। थोड़ी देर में राजा मर्दन सिंह आ गया। उसने बिना किसी अर्जी दरख्वास्त के चंदेरी को घेर लिया और बिना किसी अर्जी पुर्जी के चंदेरी में अंग्रेजी शासन को खत्म कर दिया। शाहगढ़ का राजा बखत बली था, उसने भी विप्लव किया। सागर, दमोह, जबलपुर के जिले में विद्रोहियों की संख्या बहुत बढ़ गई। दमोह जिले के तो समस्त लोधी क्रांति में सम्मिलित हो गए। ये सब शाहगढ़ के राजा के साथ थे। उससे लड़ने के लिए सागर से पलटन आई, पर राजा बखत बली ने उसको आसानी से हरा दिया। इस राजा के एक सरदार बोधन दोआ ने गढ़ा कोट पर चढ़ाई की और उस पर अधिकार कर लिया। राजा मर्दन सिंह चंदेरी को अधिकृत करके सागर लौटा। उसी समय जबलपुर की हिंदुस्तानी पलटन ने भी विप्लव कर दिया। अंग्रेजों ने पन्ना राज्य से सहायता मांगी। पन्ना के राजा ने अंग्रेजों की सहायता के लिए अपनी काफी सेना भेजी। पन्ना की सेना ने विप्लवकारियों को दमोह के जिले में पराजित किया और अंग्रेजों की ओर से दमोह का शासन किया। पन्ना की सेना जबलपुर की विप्लवकारिणी पलटन से भी लड़ी और उसको भी हरा दिया। झांसी के चारों ओर दूर और पास इसी प्रकार की परिस्थिति थी। इस परिस्थिति में रानी lakshmibai झांसी में एक सुदृढ़ स्फटिक सी थी। झांसी जिले में उन्होंने प्रबलता के साथ शांति स्थापित की। वैसे ही नियम संयम के साथ चली जा रही थी। उनकी चर्या में केवल दो अंतर आए। एक तो वे सुबह के नित्य कृत्यों और पूजा ध्यान के उपरांत राज्य के कर्मचारियों को मिलने और उनकी समस्याओं को सुनने के लिए समय देने लगी। दूसरे, ठीक तीन बजे के पश्चात वे कचहरी करने लगी। बड़े और महत्वपूर्ण मुकदमे वे स्वयं करती थी और तुरंत निर्णय कर देती थी। कभी कभी दंड भी स्वयं अपने हाथ से देती थी, परंतु केवल उन मामलों में जिनमें किसी ने बालक या स्त्री को सताया हो।
वे कचहरी में टोपी लगाकर बैठती थी, भीतर लोहा, ऊपर लाल रेशम। टोपी झालरदार मोतियों और जवाहरों की, कंठ में हीरो की माला, सुडौल और भरे हुए वक्ष स्थल पर कचुकी जो सुनहरी जरीदार कमरपेटी से कसी रहती थी। कभी साड़ी और कभी ढीला पैजामा पहन के आती थी। रानी के आसन के पास ही दीवान लक्ष्मण राव कागज कलम दवात लिए बैठता था। यद्यपि वह पढ़ा लिखा बहुत कम था, परंतु वह अपनी निरक्षरता को खूबी के साथ छिपाए रहता था। कभी कभी रानी अपने हाथ से फैसला लिखती थी और कभी बोल देती थी। लक्ष्मण राव लिखने का बहाना करता था और नीचे बैठे हुए मुसद्दियों से लिखवाकर झटपट मोहर लगा देता था। आए गए की उनको जबरदस्त याद रहती थी। नित्य का आने वाला यदि एक दिन भी चूक जाए तो वह उसके आते ही गैर हाजिरी का कारण पूछती थी और समय की वे कठोर पाबंदी करती थी। वर्षा का आरंभ विलंब से हुआ, परंतु प्रचंडता के साथ। फिर भी उनके कार्यों में शिथिलता न आई। घोड़े की सवारी करने से जरूर विवश थी। ऐसी ऋतु में प्राय डकैती बटमारी बंद हो जाती है, परंतु इन्हीं दिनों उनको सूचना मिली कि बरवा सागर के पास सागर सिंह कुंवर सागर सिंह डाकू ने लगातार कई डाके डाले हैं और बरवा सागर का थानेदार उसका कुछ नहीं कर पा रहा है। रानी ने तुरंत निश्चय किया। मोतीबाई द्वारा खुदा बख्श को बुलवाया। आने पर खुदा बख्श से कहा, सागर सिंह का शीघ्र दमन किया जाना चाहिए। खुदा बख्श ने हाथ जोड़कर स्वीकार किया। तुम इसी समय पच्चीस सिपाही लेकर बरवा सागर जाओ और सागर सिंह को जीवित या मृत लेकर आओ। उसकी दुष्टता के कारण बरवा सागर और बरवा सागर का त्रस्त और संतप्त हो उठा है। इस काम को कितने दिन में पूरा कर सकोगे? एक महीने में? खुदा बख्श, श्रीमंत सरकार, जितनी जल्दी हो सकेगा उतनी जल्दी। केवल वर्षा की कठिनाई है। परंतु सागर सिंह को वर्षा कोई विघ्न बाधा नहीं पहुंचाती। सरकार, कहो कहो। सरकार, ये लोग कुछ ग्रामीणों से मिलकर बनियों महाजनों को लूटते हैं और सघन जंगलों में भागकर छिप जाते हैं। पानी बरसते घने जंगलों में वे सोते खाते कहाँ होंगे? यदि तुम उन्हें उनके अड्डों पर ढूंढो तो वे जंगलों में नहीं मिलेंगे, बल्कि अपने अड्डों पर। कुछ और सिपाही चाहिए तो ले जाओ। नहीं सरकार, इतने ही बहुत हैं। यदि अटक पड़ेगी तो समाचार दूंगा। खुदा बख्श चला गया। रानी ने अपनी सहेलियों से एकांत में सलाह की। रानी ने प्रश्न किया, खूब बरसते पानी में घोड़ा दौड़ा सकोगी? मुंदर ने उत्तर दिया, दौड़ा लूंगी, अभ्यास तो किया है। तुम सुंदर और काशीबाई? रानी ने पूछा। उन दोनों ने भी हाँ भरी, परंतु काशीबाई की हाँ में कुछ दुर्बलता थी। रानी ने मुस्कुराकर कहा, काशी हाल में कुछ अस्वस्थ लग रही है, इसीलिए वह महल में ही रहेगी और यहाँ का कामकाज देखेगी। मेरी अनुपस्थिति का समाचार झांसी से बाहर ना जाने पावे। खुदा बख्श के बरवा सागर पहुंचने के बाद किसी दिन हम लोग यहाँ से चलेंगे। खुदा बख्श उसी दिन चला गया। संध्या तक बरवा सागर पहुंचा, भीगा हुआ और भूखा, परंतु उसको मानसिक क्लेश कुछ न था। जरा सुस्ता कर भोजन किया, थानेदार से सागर सिंह की गतिविधि पर बातचीत की। खुदा बख्श झांसी से वह ख्याल लेकर निकल आया था कि बरवा सागर का थानेदार किंकर्तव्य विमूढ़ हो गया है, परंतु उसका यह भ्रम निकला। सागर सिंह बहुत चालाक और बड़ा साहसी था। उसके साथ उत्पातियों का काफी बड़ा गिरोह था। बरवा सागर का थाना प्रयास करने पर भी उसके कार्यक्रम में बहुत कम बाधा डाल सकता था। सागर सिंह का घर रावली ग्राम से बरवा सागर से पांच छह कोस की दूरी पर था, परंतु वह घर पर रहता बहुत कम था। खुदा बख्श को बरवा सागर आकर अपने आसामी की विकटता का पता लगा और अधिक सिपाही मांगने में नाक सी कटती थी, मगर समय केवल एक महीने का था। मोतीबाई की याद आई। अपने जादू से शायद वह कुछ कर डालती। तुरंत उसके मन ने इस कल्पना को धिक्कारा। दूसरे दिन बादल जरा खुला। भरे भरे सांवले धुंधरे बादल आते और चले जाते थे, एक आध फुहार छोड़ जाते। नदियां नाले भरे, इठलाए हुए और सवेग। खुदा बख्श ने बरवा सागर के थानेदार, उसके सिपाहियों और अपने सिपाहियों को लेकर सवेरे ही रावली की ओर दौड़ कर दी। छिपे लुके, भीगे और कीचड़ में लथपथ, बंदूकों को कपड़ों से ढके, जेबों में भुने चने और प्याज भरे, ये लोग दोपहरी में रावली के गेवड़े पर पहुंचे। खेतों में कोई काम नहीं हो रहा था, इसीलिए मार्ग में किसी से भेंट नहीं हुई। सब लोग गांव में थे और पानी के खुलने की मना रहे थे। सागर सिंह भी घर पर था। सागर सिंह का मकान ऊंची टोरिया पर था। सागर सिंह खाना खाने के बाद झपकी ले रहा था। चकोरी हवा चल रही थी और कभी फुहार पड़ जाती थी, इसीलिए खुदा बख्श के दल का शब्द नहीं सुनाई पड़ा। जब तक गांव वाले सागर सिंह को सचेत करें कि खुदा बख्श ने सागर सिंह की हवेली घेर ली, उसको फाटक लगवा देने का अवसर मिल गया। हवेली में उसके कुछ आदमी थे, वे सब जल्दी तैयार हो गए। सागर सिंह को आश्चर्य था कि कुऋतु और कुसमय पर किसने घेरा डालने की हिम्मत की।
दीवारों के तीरकशों में होकर उसने परख लिया कि घेरने वालों के साथ तोप नहीं है और वे केवल घर में घुसकर ही नुकसान पहुंचा सकते हैं। सोचा, शाम तक यूं ही पड़ा रहने दूं और देखता रहूं। फिर उसको ख्याल आया कि घेरने वाले रानी के सिपाही होंगे और इनकी पीठ पर कुछ बल कहीं और लगा होगा। इसीलिए उसने तुरंत लड़ डालने की ठानी। वह जानता था कि घेरने वाले अधिक समय तक बंदूक नहीं चला सकेंगे और वह स्वयं सूखी जगह में बैठकर बहुत अच्छा और बड़ी देर तक लड़ सकेगा। हवेली टोरिया की ठीक चोटी पर न थी, किंतु अपराधी से जरा ऊपर। खुदा बख्श ने इस स्थिति से लाभ उठाने का प्रयत्न किया, परंतु सागर सिंह की पहली बाढ़ ने ही खुदा बख्श के कई सिपाहियों को घायल कर दिया। खुदा बख्श ने तुरंत हवेली पर चढ़ जाने की आज्ञा दी, स्वयं आगे हो गया। जब तक सागर सिंह फिर बंदूकों को भरे, खुदा बख्श हवेली पर चढ़ गया और उसके कई साथी भी। सागर सिंह ने फिर बाढ़ दागी, परंतु खाली गई। सागर सिंह ने समझ लिया कि अब गए। उसने तलवार हाथ में ली। खुदा बख्श और उसके साथी आंगन में कूद पड़े। सागर सिंह का मुकाबला न हो सका। खुदा बख्श घायल होकर गिर पड़ा और सागर सिंह उसके साथियों को चीरता हुआ बाहर निकल गया। तब खुदा बख्श के अन्य सिपाही फाटक से होकर भीतर आ गए। खुदा बख्श और उसके साथियों ने गांव में टिकना ठीक नहीं समझा। खुदा बख्श बैलगाड़ी से रात होते बरवा सागर आ गया। घाव बहुत गहरे न थे, परंतु थे कहीं। खून काफी निकल चुका था। उसकी और उसके घायल सिपाहियों की मरहम पट्टी की गई। रात में खुदा बख्श को बेहोशी रही। सवेरे रानी के पास समाचार भेज दिया गया। मेघ छाए हुए थे, हवा सन्न थी, पानी रिम झिम रिम झिम बरस रहा था। महल के ऊपरी खंड के हवाई कमरे में रानी आंखें मूंदे हुए मोती भाई का भजन सुन रही थी। मुंदर जमोहा रही थी। सुंदर बैठे बैठे सावधानी के साथ निद्रा मग्न हो गई थी। काशी सचेत थी। भजन की समाप्ति पर रानी का ध्यान टूटा। मुंदर की जमुहाई हटी, परंतु सुंदर की निद्रा समाधि भंग न हुई। रानी ने हंसकर कहा, सुंदर देखिए भालू कहाँ से आ गया। सुंदर हड़बड़ा गई, भौचक्की होकर बोली, कहाँ है बाई साहब? ढूंढ तो पता लग जाएगा, रानी ने कहा। साधारण भालू तो है नहीं। सुंदर लज्जित हो गई, हाथ जोड़कर बोली, सरकार दिन भर की थकी थी, इसीलिए अभी अभी थोड़ी सी नींद आ गई। काशीबाई, सरकार यह आज दिन भर चक्की चलाती रही है, इसीलिए बहुत थक गई। सुंदर, नहीं काशीबाई, चक्की नहीं चलाई तो और काम तो बहुत किया है।
मुंदर, तुम अकेली ने? उसी समय पहरे वाले ने निवेदन किया, बरवा सागर से एक सिपाही आवश्यक समाचार लाया है। रानी ने दूसरे कमरे में उसको बुलवाया। उनका आदेश था कि आवश्यक समाचार के लिए समय कुसमय ना देखा जावे और उनको तुरंत सूचना दी जाया करे। रानी सहेलियों के साथ दूसरे कमरे में गई। समाचार वाहक ने कहा, सरकार, रावली के बागियों से सरदार खुदा बख्श की लड़ाई हुई, वे घायल हो गए हैं। सात सिपाही भी घायल हुए हैं। सरदार को तलवार के घाव लगे हैं और सिपाहियों को गोलियों के। भगवान की कृपा से मरे कोई नहीं है और न किसी के लिए इस तरह का भय है। सागर सिंह भाग गया है। लड़ाई रावली में सागर सिंह के घर पर हुई थी। मोती का चेहरा पीला पड़ गया। रानी ने पूछा, रावली बरवा सागर से कितनी दूर है? उसने उत्तर दिया, पांच छह कोस है सरकार। जासूस ने पता दिया है कि सागर सिंह अपने घर पर है। सरदार ने धावा बोल दिया। खुदा बख्श को कहाँ चोट आई है और अब क्या हाल है? लड़ाई को कितने दिन हो गए? लड़ाई को आज चौथा दिन है। घाव बाहों और जांघों में है और सिर पर भी एक वार है। अच्छे हो रहे हैं। सिपाहियों के घाव अलबत्ता ज्यादा गहरे हैं। तुमको समाचार लाने में इतना विलंब क्यों हुआ? बेतवा इतनी चढ़ी हुई है कि नाव नहीं लग सकी सरकार। आज दोपहर कुछ उतरी तब आ पाया हूं। प्रबंध करती हूं, तुम जाओ। रानी अपने कक्ष में लौट आई। रानी ने कहा, कल बरवा सागर चलना चाहिए। काशी बोली, सरकार ना जाएं, कुछ दिन नहीं, किस समय जोर से पानी बरस पड़े, नदी चढ़ावे। उस दिन जब अपने बरवा सागर जाने का निश्चय किया, मैं कुछ न कह सकी थी, परंतु आज तो मैं हट करूंगी। रानी सोचने लगी। उन्होंने मोतीबाई की उदासी देख ली और पहचान ली। तुम ठीक कहती हो काशी, परंतु स्थिति की मांग हम पर प्रबल है। यदि कल पानी ना बरसा तो अच्छे घोड़ों पर चल देंगे। हाथी भी जा सकता है, परंतु मैं इस समय प्रदर्शन बचाना चाहती हूँ और वह सवारी बहुत धीमी भी है। मोतीबाई, सरकार को कुछ घुड़सवार साथ में ले लेने चाहिए। लूंगी। दीवान रघुनाथ सिंह को सवेरे सूचना दे देना। काशीबाई, मैं भी चलूंगी। चलना, मैं क्या रोकती हूँ? मोतीबाई, आज्ञा हो तो मैं भी चलूं? नाव न लगी तो घोड़े पर नदी पार कर लेगी।
मोतीबाई, सरकार की सेवा में रहते मुझको आग पानी किसी का भी डर नहीं रहा। रानी ने स्वीकृत किया। रात में पानी थोड़ा थोड़ा बरसता रहा। सवेरे बादल खुला सा दिखलाई दिया। रानी सहेलियों समेत बरवा सागर की ओर चल दी। पच्चीस घुड़सवार साथ में ले लिए। दीवान रघुनाथ सिंह संग में। शीघ्र ही घाट पर यह दस्ता पहुंच गया। देखे तो बेतवा दोनों पाट दाबे वेग से चली जा रही है। ऊपर ज्यादा पानी बरस गया था, इसीलिए बेतवा बेतहाशा इठला गई। हवा आंधी के रूप में चल रही थी। मल्लाहों के लिए नाव का लगाना असंभव था। अनेक घुड़सवारों के दिल टूटने लगे। उस पार की पहाड़ियों का लहरियादार सिलसिला हरियाली से ढका हुआ था। बादल के सफेद धूमरे टुकड़े पहाड़ियों की चोटी और हरियाली को चूमने के लिए नभ से उतर उतर कर टकराते चले जा रहे थे। बेतवा का शोर आंधी का साथ पाकर तुमुल हो उठा। रानी ने मुड़कर मोतीबाई की ओर देखा। वह उस पार की पहाड़ियों से टकराते हुए मेघ खंडों पर दृष्टि जमाए थी। रानी ने आज्ञा दी, कूद पड़ो, और वे सबसे आगे घोड़े पर पानी में धंस गई। फिर क्या था, उनकी सहेलियां और सब घुड़सवार धार को चीरते दिखलाई पड़ने लगे। रानी सबसे आगे। बेतवा की धार पुंज के ऊपर पुंज सी दिखलाई पड़ती थी, क्रम अभग और अनंत सा। जब एक क्षण में ही अनेक बार एक जलपुंज दूसरे से संघर्ष खाता और एक दूसरे से आगे निकल जाने का अनवरत अथक अटूट प्रयास करता, तब इतना फेनिल हो जाता कि सारी नदी में फेन ही फेन दिखलाई पड़ता था। झाग की इतनी बड़ी निरंतर बहती और उत्पन्न होती हुई राशियां आड़े आ जाती थी कि घुड़सवारों को सामने का किनारा नहीं दिखलाई पड़ पाता था। लहरों के एक पलड़े को चीरा, उस पर एक झाग को भेदा कि दूसरा सामने। शब्द में प्रवाह की निरर्थक भाषा मानो बार बार कहती थी, बचो बचो। सामने की उथल पुथल से आगे बढ़े कि बगल से थपेड़ पड़ी। घोड़े आंखें फाड़े नथुनों से जल फुफकारते बढ़ रहे थे। वे अपना और अपने सवार का संकट समझ रहे थे। सवार के पैर घोड़े से चिमटे हुए और उनके पैरों के नीचे घोड़े की निस्तब्ध टाप, और टाप के नीचे न जाने कितनी गहराई। सवारों के चारों ओर भंवरे पड़ पड़ जा रही थी। एक भंवर बनी पार की कि दूसरी तुरंत मौजूद, परंतु अपनी रानी और उनकी सहेलियों को आगे देखकर किस सिपाही के मन में अधिक समय तक भय ठहर सकता था। रानी के घोड़े का केवल सिर ऊपर, शेष भाग पानी और झाग में। रानी की कमर तक झाग, पानी और धार के साथ बहकर आया हुआ झाड़ी झंकार। धार की बूंदों की झड़ी उचट उचट कर आंखों में, बालों पर और सारे शरीर पर बरस रही थी।
जब कभी सिपाहियों और सहेलियों को उत्साह देना होता तो हंस हंस कर शाबाशी देती, मानो प्रचंड बेतवा की मलिन अंजलि में मुक्ता बरसा दिए हों। धूमरे बादलों के आगे एक और बगुलों की पांत निकल गई, मानो पहाड़ियों और पहाड़ियों से मिलने वाले बादलों को सफेद खौर लगा दी गई हो। पहाड़ों की कंदराओं में घुसे हुए, उनको आच्छादित किए हुए बादलों में होकर वह वकुलावली छिपती हुई सी मालूम पड़ी और फिर तितर बितर हुई, जैसे हिलती हुई सांवली सलोनी चादर में टके हुए सितारे। पहाड़ पर बड़े बड़े और सघन पेड़, गहरे हरे श्यामल बगुले एक पेड़ पर जा बैठे, मानो वन देवी ने प्रभा छिटका दी हो। उस विषम धार के पार थोड़ी देर में किनारा दिखलाई दिया। रानी फिर हंसी। बगलों की सफेदी से रानी के दांतों ने तुरंत होड़ लगा दी। चिल्लाकर बोली, देखो किनारा आ गया, पड़ाव मार लिया। थोड़ी देर में पूरा दस्ता नदी पार हो गया। सब भीग गए थे, परंतु पीठ पर कसे ढके हुए हथियार लगभग सूखे थे। घोड़े ठिठुर गए थे। घाट पर कपड़े सुखाने, बदलने में और घोड़ों को आराम देने में थोड़ा सा समय लगा। फिर दौड़ लगी और रानी बरवा सागर के किले में दोपहर के करीब पहुंच गई। बरवा सागर का किला विशाल झील के ठीक ऊपर है। झील में बरवा नाम का एक बड़ा नाला पड़ता है। झील को विशालता इस नाले ने ही दी है। घायल सिपाही और खुदा बख्श इसी किले में पड़े हुए थे। रानी ने तुरंत इन सबको देखा, किसी के सिर पर हाथ फेरा, किसी की मरहम पट्टी की देखभाल की। सिपाही अपनी रानी के स्नेह को पाकर मुग्ध और गद गद हो गए। फिर खुदा बख्श के पास पहुंची। खुदा बख्श ने चारपाई से उठने का प्रयत्न किया, परंतु न उठ सका। रानी को देखते ही उसके आंसू आ गए। चरण स्पर्श करने की कोशिश की। रानी ने फिर सिर पर हाथ फेरा। चौकी पर बैठ गई। सहेलियां खड़ी थी। मोतीबाई सहेलियों के पीछे से खुदा बख्श को एक टक देख रही थी। खुदा बख्श ने उसको देख लिया, परंतु आंखें उसकी मोतीबाई की ओर न थी। खुदा बख्श ने रानी को सागर सिंह की लड़ाई का ब्यौरेवार हाल सुनाया। रानी, कुछ पता चला सागर सिंह अब कहाँ चला गया है? सरकार, गांव वाले पता नहीं बतलाते, वे ही उसको शरण, भोजन इत्यादि सब देते हैं। इतना भी तो मालूम हो गया है कि वह पड़ोस के जंगल में है। गांव वाले डाकुओं से डरते हैं, उनके पास निर्भय होने का कोई साधन नहीं है। अंग्रेजी राज्य ने पंचायतों का सर्वनाश कर दिया है, इसीलिए गांव में परस्पर सहायता की प्रणाली उठ सी गई है और उसने डाकुओं को सहायता देने का रूप पकड़ लिया है। देखूंगी, तुम चिंता मत करो।
अब सरकार स्वयं यहाँ आ गई है, मुझको किस बात की चिंता। घाव लगभग अच्छे हो गए हैं, एक आध दिन में ठीक हुआ जाता हूँ। फिर देखता हूँ सागर सिंह को। रानी ने उसको विश्राम करने का हट किया। मोतीबाई को खुदा बख्श के पास छोड़कर किले के महल वाले हिस्से में चली गई। स्नान ध्यान में लग गई। अब मोतीबाई की आंखें तरल हुई। रुद्ध कंठ मुखरित होने के लिए आकुल हो गया। खुदा बख्श ने देख लिया, बोला, यह क्या, आंखों में आंसू? आपको तो हर्ष और गर्व से हंसना चाहिए था। आपका कैदी नहीं, आपकी सरकार का सिपाही अपने मालिक के लिए कुछ तो कर सका। मोतीबाई ने आंखें पोंछ कर कहा, क्या दर्द बहुत है? खुदा बख्श ने जवाब दिया, जरा भी नहीं। मालिक ने हाथ क्या फेरा, अमृत लुढ़का दिया। सच कहता हूं, अभी उनकी आज्ञा हो तो घोड़े पर बैठकर उस अत्याचारी से दो हाथ करूं। फिर उसने करवट लेने की कोशिश की, जरा कष्ट हुआ। एक आह को दबा कर बोला, जान पड़ता है श्रीमंत सरकार मेरे स्वस्थ होने तक नहीं ठहरेंगी। मोतीबाई ने सतृष्ण नेत्रों से कहा, मैं भी उनके साथ जाऊंगी। खुदा बख्श ने आंख मीच ली, बोला, आप भी जाओगी? क्यों, मुझे क्या हुआ? उनकी छाया में आदमी आधी बन लाता है तो औरत क्या आदमी भी नहीं बन सकती? मोतीबाई को रत्नावली नाटक में रंगमंच पर रत्नावली का अभिनय करते देखा था, स्मरण हो आया। एक साथ कोमलता और प्रसूनों के चित्र आंखों में घूम गए। खुदा बख्श ने एक निश्वास लिया, आंखें मूंदे ही बोला, मेरी मरहम पट्टी के लिए रह जाना। मोतीबाई ने सस्नेह कहा, सरकार से कह देना मैं खुशी से रह जाऊंगी। खुदा बख्श ने आंखें खोली, भ्रिकुटी भंग की, जरा रुखाई के साथ बोला, श्रीमंत सरकार से भिक्षा मांगूंगा कि रत्नावली को सेवा टहल के लिए दे दीजिए। मोतीबाई ने उसकी उपेक्षा की, कहा, रत्नावली कौन? खुदा बख्श को आश्चर्य हुआ, क्या मैंने रत्नावली कहा? मोतीबाई हंसी। उसकी हंसी में चमत्कार था, परंतु खुदा बख्श पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। रत्नावली ही तो कहा, क्या कोई सपना देख रहे थे? वह सपना था, अब मीठा जागरण सामने है। मोतीबाई ने खुदा बख्श की आंखों में स्नेह को पकड़ने का प्रयत्न किया, बोली, तब मैं खुद तो उनसे नहीं कह सकूंगी, वह सोचेंगी मैं बहुत टुच्ची हूं। जी हाँ, खुदा बख्श ने जरा सा सिर उठाकर कहा, आप चाहती हैं वह आपको बहादुर समझे और मुझे टुच्चा और निकम्मा।
मैंने ये तो नहीं कहा, मोतीबाई बोली। खुदा करे आप जल्दी अच्छे हो जावें। और वह वहां से चली गई। ऊपर की छत को घेरे हुए किले की दीवार थी। दीवार में मुंडेरदार खिड़की। उसमें होकर मोतीबाई झील की लहरों को परखने लगी और रोने लगी। जब उसने रत्नावली का अभिनय किया था, इतनी नहीं रोई थी। नियंत्रण करके वह अपने काम में लग गई। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।